दोसा जिले में बढ़ते कोरोना संक्रमन को देखते हुए प्रसासन सक्ती पर उतराया है प्रसासन ने बुद्वार को कोरोना गाइडलाइन की पालना नहीं होने पर बहतर घंटे के लिए दुकानों को सीच किया दोसा एसदियम संजे गोरा और डिप टीएस पी दीपक सर्मा के नितरत में टीम ने शेहर में गुम गुम कर कोरोना गाइडलाइन की पालना कराने को लेकर जायजा लिया इस दोरान दुकानों पर गराकों और दुकानदारों के बिना मास्क मिलने पर तता सोशल डिस्टेंसिंग की पालना नहीं उने पर दुकानों को सीच किया प्रसासन की इस कारवाई का दुकानदारों ने विरोध भी किया उन्होंने का कि नेताओं की रेली में तो हजारों लोग होते हैं वहां कारवाई नहीं की जाती और हमारी दुकानों पर दो चार लोग मिलते ही कारवाई कर दी जाती है देखिए जैसे आप सबको विजित है कि कोरोना का कहर काफी बढ़ गया है और दूसरी वेव जो है वो लोगों काफी स्क्राइक कर रही है तो इसके लिए परसा सें पहले पिसले आरदस गिन से काफी सक्त कारवाई हैं करा है पर लोगों के मास्क जिनों नहीं लगा रहते हैं उनके चलान बनाएं सोसल इस्टेंसिंगे चलान बनाएं आज उससे हमें एक कदम आगे बढ़ते हुए जिन दुकानदारों ने मास्क नहीं लगाया था और जो बिना जिन ग्रावों ने मास्क नहीं लगा रहता हुए उनको सामान बेच रहते ऐसी कारवायां करते वे भी हमने छे दुकाने सीज करी हैं और ऐसी हम सकती आगे भी बढ़ते जा रहे हैं और पूर इंडिया में आज एक लाग सेधिक केस आ चुकी है इसी क्रम में दौसा में भी काफी लापरवाई लोगों द्वाजा की जा रही है जिसकी वैसे केस लगातार बढ़ रहे हैं तो करवाई है सर यह पांच केंडिडेट के उपर सीज कर रहे हैं दुकान को तीन तो दुकंदार का स्टाफ ही है आदमी क्या करेगा बताओ आप कस्टमर आएगा उसको बाहर थोड़ी निकाने कस्टमर के लिए तो बैठे हैं हम लोग वह पांच के उपर पैनल्टी है 500 के लिए दुकान सीज कर दी इन्होंने हमारी